तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे और आज आप सभी लोग हिंदी के रंग में रंग गए होंगे और आप सभी लोग बहुत पहले से ही प्लानिंग बना के रखे होंगे कि गुरुजी आज हिंदी विषय लेकर के आ रहे हैं। और प्यारे बच्चों, आप सभी को मालूम है कि हिंदी विषय हमारा कितना मतलब कि इम्पॉर्टेंट है और कितना ज़्यादा प्यार भरा ये विषय है। थोड़ी सी देर के लिए हम आपसे क्षमा चाहते हैं। हमारे साथ जुड़ चुके हैं नीतीश कुमार, हमारे साथ हैं सुजीत कुमार, चंदन कुमार और फूल कुमारी। प्यारे बच्चों, जल्दी से सभी लोग लाइव आ जाइए और आप सभी को पता है कि आज क्या होने वाला है हिंदी विषय के वर्णिका का वो चैप्टर वो चैप्टर जो बिहार के हर स्टूडेंट को पढ़ने मतलब पढ़ने का हमेशा उत्सुकता रहता है कि गुरुजी ये चैप्टर कब पढ़ाओगे? <laughs> ठीक है, ये चैप्टर कब पढ़ाओगे गुरुजी, जिसका नाम है माँ। क्या नाम है बच्चों चैप्टर का बताओ? माँ। एक बार कमेंट बॉक्स में सब लोग लिखना आई लव you माँ। ठीक है, सब लोग बच्चों कमेंट बॉक्स में लिखना आई लव you माँ। आप जीवन में कितना भी कर लें, माँ का जो वो आ, मतलब कि माँ का जो किया हुआ है हम उसकी भरपाई कभी नहीं कर सकते हैं। और माँ इस कहानी को पढ़ करके आप मतलब जब आप सुनेंगे इस कहानी को, जब आप देखेंगे भी तो आप ये चीज़ को समझ पाएंगे कि बेटा चाहे कैसा भी हो, बेटा या बेटी चाहे कैसा भी हो, वो माँ के सामने बहुत प्यारा लगता है। तो प्यारे बच्चों, सब लोग एक बार कमेंट बॉक्स में I love you माँ जरूर लिखना। I love you माँ, I love you माँ, I love you माँ। बहुत अच्छे प्यारे बच्चों, आइए हम हम सभी लोग <coughs> पार्ट नंबर तीन को शुरू करते हैं, जिसका नाम है माँ। बच्चों, चैप्टर का नाम ही इतना प्यारा है कि आपको मतलब आनंद महसूस होगा। तो आइए प्यारे बच्चों, एक बार Disha Online Classes फैमिली का नाम बढ़ाने के लिए, अधिक से अधिक बच्चों तक पहुंचने के लिए हम एक बार शेयर की मदद लेते हैं। तो आइए एक बार हम सभी लोग मिलकर के इस क्लास को शेयर करते हैं। चलिए बच्चों, जल्दी जल्दी से 20-30 सेकंड लगता है, एक बार शेयर बटन पर क्लिक करें और सभी व्हाट्सएप ग्रुप पर और सभी Telegram ग्रुप पर जल्दी से आप लोग 20 सेकंड के अंदर सब लोग शेयर करें, क्योंकि आज का चैप्टर ही इतना अच्छा है, माँ चैप्टर। जल्दी से बहुत स्पीड में <clears throat> सभी लोग बच्चों इस क्लास को शेयर करेंगे। बिहार में अगर कोई भी स्टूडेंट है जो टेंथ क्लास का है, अभी मोबाइल चला रहा है लेकिन वो रील्स देख रहा है, पढ़ाई नहीं कर रहा है, तो उसके पास इस वीडियो को भेजिए जल्दी से। आज का टारगेट हम रखते हैं बच्चों 1.5 के, यानी कम से कम 1500 बच्चे लाइव क्लास में जुड़ने चाहिए। अब ये कैसे जुड़ेंगे ये तो आपको पता होगा। सभी लोग <clears throat> जल्दी जल्दी से इस क्लास को शेयर कीजिए और एक बार बच्चों, एक बार आप सभी लोग क्लास को लाइक कर दीजिए, ठीक है। जिन लोगों की बच्चों सूरज सूरज सूरज।
ये फिर से हो गया, मैंने बोला था पहले आपको ना, तो देख लेना आप, तो फिर जल्दी करो, नहीं समझ में आता है। तो हेलो हेलो, आप मुझे सुन पा रहे प्यारे बच्चों? जल्दी से बताएँ, क्या आप तक मेरी आवाज़ जा रही है? क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं? एक बार बताएँ, यहीं बैठो जी, ठीक है, एक बार बताएँ जी, क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हो? यस गुरुदेव, सुन पा रहा हूँ, सुन पा रहा हूँ। पता नहीं थोड़ा सा सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम हो गया है हमारा, और अक्सर चीज़ें रुक जाती हैं, कई बार ऐसा हो चुका है। एक बार देखना है इसको, हाँ हो गया। चलो जी, सुन पा रहे हो आप लोग? सब लोग सुन पा रहे हो? यस यस यस, एक बार कमेंट बॉक्स में लिख दो। प्यारे बच्चों, आज का मोटिवेशन है, ध्यान से सुनना। उम्र कभी थका नहीं सकती। लोग कहते हैं कि सर हमारा उम्र बहुत ज़्यादा हो गया है, हम थक गए हैं। उम्र कभी थका नहीं सकती, ठोकरें कभी गिरा नहीं सकती। अगर जिद हो जीतने की तो हार भी हरा नहीं सकती, हार भी हरा नहीं सकती। तो प्यारे बच्चों <laughs> बताओ, ठोकरें कभी गिरा नहीं सकती, है ना, उम्र कभी थका नहीं सकती, अगर जिद हो जीतने की तो हार भी कभी हरा नहीं सकती। इसी जोश और जुनून के साथ आज हम क्लास को स्टार्ट करेंगे। प्यारे बच्चों, आप सभी को अंदाजा है कि ये जो हमारा चैप्टर है ये कितने नंबर का है। सबसे पहले हमारी हिंदी जो है बच्चों, हमारी जो हिंदी है, सबसे पहली बात करते हैं, हमारी जो हिंदी है इसमें कितने बुक्स हैं? तो आप बोलेंगे सर हिंदी में दो बुक हैं। सबसे पहले बुक का नाम क्या है? <laughs> पहले बुक का नाम है बच्चों गोधोली। पहले बुक का नाम जल्दी कमेंट बॉक्स में लिखना क्या है, गोधोली। और दूसरे बुक का क्या नाम है, जल्दी लिखना। <clears throat> दूसरे बुक का नाम क्या है? दूसरे बुक का नाम है बच्चों वर्णिका। दूसरे बुक का नाम क्या है, वर्णिका। अच्छा ये बताओ कि गोधोली में कितने चैप्टर हैं? गुरुजी गोधोली में 24 चैप्टर हैं, अभी हमने स्टार्ट भी नहीं किया पढ़ना। और ये बताओ वर्णिका में कुल कितने चैप्टर हैं? तो आप बोलोगे <laughs> सर वर्णिका में कुल पांच चैप्टर हैं। कितने हैं? पांच। तो बच्चों हम लोगों ने स्टार्ट कौन सा किया है? हम लोगों ने वर्णिका स्टार्ट किया है। और सभी के सभी पूरे हिंदी बहुत आसान होते हैं। पहला चैप्टर क्या था? दही वाली मगम्मा। क्या आपने पढ़ लिया? <laughs> बता दो जल्दी से, दही वाली मगम्मा पढ़ लिया? यस। दूसरा क्या था बच्चों? ढहते विश्वास। क्या था? ढहते विश्वास, ढहते विश्वास। और तीसरा क्या था बच्चों? तीसरा जो हम लोग पढ़ रहे हैं इस चैप्टर का नाम क्या है? माँ। आज हम लोग जो चैप्टर पढ़ रहे हैं इसका नाम है माँ। तो चलिए, क्या आप लोगों ने क्लास को शेयर कर दिया बच्चों? लाइक कर दिया सब लोगों ने? आ जाओ एक बार फिर से सब लोग क्लास को शेयर करके एक बार लाइक कर लीजिए। आइए हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। बच्चों हम जो चैप्टर पढ़ रहे हैं इस चैप्टर का नाम है माँ, और इसमें ये बताया गया है कि एक माँ अपने बच्चे से, चाहे वो बच्चा पागल हो, वो बच्चा गूंगा हो, या बच्ची पागल या गूँगी हो, एक माँ अपने बच्चे से कितना ज़्यादा प्रेम करती है, इस चैप्टर में हम लोग यही चीज़ को पढ़ने वाले हैं। ठीक है? <clears throat> तो बच्चों दो तीन क्वेश्चन लेखक परिचय से पूछा जाता है, तो सबसे पहले हम उस पर चर्चा कर लें। बोलो यस और नो, जल्दी से यस। तो बच्चों सबसे पहले अगर आपसे ये पूछा जाएगा एग्जाम में, ये चैप्टर कितने अंक का है, अगर हम पूछें इसका वेटेज क्या है हमारे एग्जाम में, अंक कितने का है, तो इस चैप्टर से बच्चों <clears throat> टोटल चार से पांच अंक आएंगे। चार अंक मान लेते हैं, कितने आएंगे बताओ जल्दी से, इस चैप्टर से टोटल कितने अंक आएंगे? तो बच्चों इस चैप्टर से टोटल चार अंक पूछे जाएंगे। सबसे पहले आपसे ये पूछा जाता है कि ये जो चैप्टर है माँ, माँ, इसके लेखक कौन है? माँ चैप्टर के लेखक कौन है? <clears throat> जल्दी से आप बताएं हमें <clears throat> कि माँ चैप्टर के लेखक कौन है। मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा, पहले आप बताएं कि माँ चैप्टर के लेखक कौन है। तो माँ जो है बच्चों, एक ट्रिक है याद रखना कि माँ ईश्वर होती है। माँ क्या होती है? ईश्वर होती है। माँ ईश्वर होती है, इसलिए इसके लेखक होंगे ईश्वर पेटलीकर। कौन होंगे बच्चों? इसके लेखक होंगे ईश्वर पेटलीकर। कौन हो जाएंगे? ईश्वर पेटलीकर इसके लेखक हो जाएंगे, ईश्वर पेटलीकर। बच्चों अगर आपसे ये पूछा जाए कि माँ कहानी किस भाषा की है, देखो एक एक क्वेश्चन सही करना है, एक भी क्वेश्चन मिस्टेक हो गया तो समझो एक नंबर कट गया और 100 में से 100 नंबर लाने का सपना छूट गया। तो माँ बच्चों अगर पूछा जाए किस भाषा की कहानी है, यानी किस भाषा की है, तो बच्चों माँ जो है याद रखना <clears throat> माँ, माँ किस भाषा की कहानी है, तो बच्चों माँ जब गुजर जाती है ना तब ज्यादा इंपॉर्टेंट पता चलता है इंसान को। जैसे आपकी माँ है, हमारी माँ है, तो चलो हाँ मम्मी है ठीक है, दिन में एक दो बार मिलते हैं, पर जब माँ इस दुनिया में नहीं रहती है, उनसे पूछो माँ के बारे में जिसकी माँ इस दुनिया में नहीं है, यानी माँ ज्यादा याद कब आती है बताओ? माँ ज्यादा याद कब आती है? ट्रिक बच्चों, तो कहना गुजर जाने के बाद, यानी गुजराती, गुजर जाना मतलब गुजराती। तो बच्चों यह किस भाषा की है? गुजराती भाषा की है। किसकी है बच्चों? गुजराती भाषा की है। अगर आपसे पूछा जाए कि ईश्वर पेटलीकर का जन्म कब हुआ था, आपसे पूछा जाए कि ईश्वर पेटलीकर का जन्म बच्चों, जन्म पूछा जाए तो आप कहना हमारे बुक में ईश्वर पेटलीकर का जन्म नहीं दिया गया है, तो आप कहना बच्चों ईश्वर ही जाने। <laughs> आप क्या बोलोगे? ईश्वर पेटलीकर का जन्म ईश्वर ही जाने, मतलब नहीं दिया गया है। हमारे बुक में ईश्वर पेटलीकर का जन्म दिया है क्या? No boss, no no no, नहीं दिया गया है, यानी ईश्वर ही जाने, ईश्वर पेटलीकर का जन्म ईश्वर ही जाने। अगर आपसे पूछा जाए बच्चों कि यह, ये जो कहानी है, <clears throat> ये जो कहानी है गुजराती भाषा में, पर हम पढ़ रहे हैं हिंदी भाषा में, तो सबसे पहले ये बताइए कि बच्चों इसको हिंदी में किसने किया है? इसको हिंदी में किसने किया जल्दी बताओ। बुक में नहीं दिया, कहीं दूसरे जगह से आप देख सकते हैं, कहीं दूसरे जगह गूगल वगैरह करके देख सकते हैं, बुक में नहीं दिया गया तो पूछा भी नहीं जाता है, ठीक है। इसको हिंदी में किसने किया है? अगर आपसे पूछा जाए इसका हिंदी अनुवादन किसने किया है, तो कमेंट बॉक्स में लिखना जल्दी से, इनका हिंदी अनुवादन किसने किया है? माँ का प्यारा गोपाला। क्या बोलेंगे? माँ का प्यारा गोपाला। <laughs> ट्रिक है बच्चों, माँ का प्यारा गोपाला, गोपाला मतलब गोपाल सिंह नागर है ना, गोपाल दास नागर या गोपाल सिंह नागर है, गोपाल है ना, क्या है इसका?
गोपाल, गोपाल, गोपाल सिंह नागर है या गोपाल दास नागर है? जल्दी से बता दो। गोपाल दास नागर किसने किया है बच्चों? गोपाल दास नागर ने किया है, गोपाल दास नागर ने किया है। अगर आपसे पूछा जाए कि ईश्वर पेटलीकर की प्रसिद्ध कहानी कौन सी है, इसकी प्रसिद्ध कहानी कौन सी है, कमेंट बॉक्स में लिखना। इसकी प्रसिद्ध कहानी एग्जाम में पूछा गया था बच्चों, ईश्वर पेटलीकर की प्रसिद्ध कहानी कौन सी है? तो आंसर है बच्चों, इसकी जो प्रसिद्ध कहानी है खून की सगाई। क्या है? खून की सगाई, याद रहेगा बच्चों। इसकी जो प्रसिद्ध कहानी है, <clears throat> इस ना शायद पूछा भी गया था, तो कहना खून की सगाई। बताओ बच्चों क्या है, जल्दी से इनकी प्रसिद्ध कहानी का नाम बताओ, खून की सगाई। <clears throat> प्रसिद्ध कहानी का नाम है खून की सगाई। और इनका एक प्रसिद्ध, <clears throat> इनका एक प्रसिद्ध बच्चों अगर हम देखें तो इनका लोकप्रिय उपन्यास है काला पानी। इनका लोकप्रिय उपन्यास कौन सा है बताओ? लोकप्रिय उपन्यास, लोकप्रिय उपन्यास कौन सा है? लोकप्रिय उपन्यास कौन सा है? <clears throat> तो बच्चों आप बोलोगे गुरुजी काला पानी, काला पानी इनका लोकप्रिय उपन्यास है, लोकप्रिय उपन्यास है। अब यहां से आपके एग्जाम में एक नंबर हंड्रेड परसेंट पूछे जाते हैं। तो मेरे प्यारे शेर और शेरनियों, क्या आप एक नंबर यहां से सौ परसेंट ले आओगे? एक बार मुझे बता दो हाँ या ना। सौ परसेंट आपको एक नंबर यहां से लेकर आना है, एक बार जल्दी से बता दो, आ जाएगा? <clears throat> हाँ सर, मुझे सब कुछ याद हो गया। माँ कहानी जो है गुजराती कहानी है, इसके लेखक ईश्वर पेटलीकर हैं। इसका हिंदी अनुवाद किया था गोपाल दास नागर ने। गोपाल दास ना, सॉरी, <clears throat> ईश्वर पेटलीकर की एक प्रसिद्ध कहानी है जिसका नाम है खून की सगाई, और इनका एक लोकप्रिय उपन्यास है जिसका नाम है काला पानी। ठीक है गुरुजी, <clears throat> हंड्रेड परसेंट मैं आपको भरोसा दिलाता हूं गुरुजी कि आपका ये बच्चा <clears throat> हंड्रेड परसेंट इस क्वेश्चन को सही करके दिखाएगा, हंड्रेड परसेंट। ठीक है, वादा है गुरुजी। ठीक है, तो बच्चों चलिए अब हम चलते हैं। ठीक है, एक सेकेंड, है ना, ये इधर कैसे हो गया? ठीक है, आइए शुरुआत करें। हाँ सर, तो बच्चों आइए हम क्लास को एक बार लाइक कर लेते हैं सब लोग। आप मुझसे वादा करो कि सर मैं पूरी कहानी को सुनूंगा। ये कहानी जो है ये किसकी कहानी है? अगर आप बात करते हैं बच्चों, इसमें मुख्य पात्र कौन है? इस कहानी की मुख्य पात्र कौन है? जल्दी बताओ, इस कहानी की मुख्य पात्र कौन है? इस कहानी की मुख्य पात्र है बच्चों एक लड़की। <clears throat> इस कहानी की मुख्य, सर लोकप्रिय का मतलब क्या होता है? प्रसिद्ध होता है। ठीक है, इस कहानी की मुख्य पात्र एक लड़की है जिसका नाम क्या है? कमेंट बॉक्स में आप लोग पहले बताइए, फिर मैं बताऊंगा। मंगू, मंगू, मंगू। <laughs> ठीक है, तो बच्चों मंगू क्या नाम है? इस कहानी की जो मुख्य पात्र है उसका नाम है मंगू। क्या नाम है? मंगू। ठीक है, ये है बच्चों मंगू, ध्यान से देखना, यही है मंगू, यही है बच्चों मंगू, ये है मंगू, ध्यान से देखना। मंगू बच्चों मंगू की क्या खासियत है बताओ? मंगू की खासियत क्या है? मंगू की खासियत क्या है बताओ? मंगू की खासियत है कि ये जन्म से ही, जन्म से ही पागल और गूँगी है, जन्म से ही पागल और प्लस गूँगी है, प्लस गूँगी है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए इसके बाद में, इसके बाद में और बच्चों एक अगर हम देखें एक पात्र और है इस कहानी में, मंगू की माँ, है ना। मंगू की क्या है बच्चों? माँ। अगर आपसे ये पूछा जाए कि मंगू, है ना, मंगू की माँ, अगर आपसे ये पूछा जाए एग्जाम में कि माँ की कुल कितनी संतानें थी, माँ की कुल कितनी संतानें थी, तो बच्चों याद रखना कि मंगू की एक बहन भी थी, मंगू की एक बहन भी थी <coughs> जिसका नाम था कमू। क्या नाम था? मंगू की बहन का नाम पूछा जाएगा तो क्या बताना बच्चों? कमू बताना, ठीक है। कमू उसकी बहन का नाम था। और अगर हम बात करते हैं माँ की कितनी संतानें थी, तो माँ की संतानों की अगर हम बात करते हैं तो ये उसका भाई था बच्चों। क्या था? भाई। और ये भी इसका भाई था, और भाई का इसमें नाम नहीं दिया गया है, भाई था, है ना। तो अगर आपसे दो क्वेश्चन पूछा जाएगा, <clears throat> दो क्वेश्चन पूछा जाएगा कि माँ की कितने संतानें थी, ठीक है, माँ की कितने संतानें थी, पहला क्वेश्चन, तो कहना बच्चों माँ की चार संतानें थी, चार संतानें। क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है मंगू के अलावे माँ की कितनी संतानें थी, यानी मंगू के अलावे मंगू को छोड़कर, ठीक है, मंगू के अलावे बताओ कितनी संतानें थी, मंगू के अलावे, मंगू के अलावे कितनी संतानें थी, तो आप कहना सर मंगू को छोड़कर तीन थी, मंगू को छोड़कर तीन थी। मंग, है ना, <laughs> मंगू की बड़ी बहन का नाम क्या था बताओ जल्दी से। मंगू की बड़ी बहन का नाम कमू था। क्या था? कमू, या कहीं कहीं पर कमू मिलेगा, कमू, ठीक है, कहीं पर कमू मिलेगा, पर रियल नाम इसका कमू था। क्या था? कमू, ठीक है बच्चों। उसकी माँ, अब देखते हैं <clears throat> Mangu जब से पैदा ली है तब से ही वो पागल है और गूँगी है, खुद से ना तो चल फिर सकती है। ध्यान सुनना, रोना आ जाएगा बच्चों, क्या रोओगे क्या? <laughs> एक बार सारे दोस्तों में पहले शेयर कर दो खूब ज्यादा, रोओगे क्या? रोना मत, लेकिन रोना आ जाएगा। ये जन्म से ही पागल और गूँगी है <coughs> पर इसकी माँ, पर इसकी जो माँ है इसे बहुत प्यार करती है, है ना। मंगू को सबसे अधिक प्यार कौन करती है? इसकी माँ, ठीक है। मंगू ना तो चल फिर सकती है, ना तो मंगू अपने से शौचालय जा सकती है, ना तो पेशाब करने, ना तो बाथरूम वगैरह अपने से कहीं नहीं जा सकती है। तो घर के सभी, घर के जितने भी लोग हैं वो मंगू को बोझ समझते हैं। तो एग्जाम में पूछा जाएगा कि माँ के अलावे घर के और लोग मंगू को क्या समझते हैं, तो माँ के अलावे घर के अन्य जितने भी लोग हैं वो मंगू को बोझ समझते हैं। क्या समझते हैं? बोझ समझते हैं। वो ये सोचते हैं कि मंगू कब मर जाए और हमें छुटकारा मिल जाए, मंगू कब मर जाए और हमें क्या मिल जाए? छुटकारा मिल जाए।
आसपास के लोग इस बात को सुनकर बहुत आश्चर्य होते हैं और देखकर कि मंगू की माँ मंगू को कितना प्यार करती है। बच्चों एग्जाम में पूछा जाएगा क्या मंगू की माँ के अलावे उनके भाई और बहन क्या मंगू से प्यार करते हैं? मंगू के भाई और बहन क्या मंगू से प्यार करते हैं? तो आप कहना नहीं सर, नहीं करते हैं। ठीक है, सिर्फ उसकी माँ दिन भर उसके पीछे लगी होती है, उसको नहलाना, उसको धुलाना, उसको मतलब पागल लड़की के पीछे भी पूरी तरह से पड़ी रहती है। एग्जाम में आपसे ये पूछा जाए कि घर में सबसे छोटा कौन है, मंगू के घर में सबसे छोटा कौन है, तो आप कहना मंगू के घर में सबसे छोटा मंगू ही है। सबसे छोटा कौन है? मंगू भी है। बच्चों क्या आप लोगों के आसपास में, आप लोगों के घर के आसपास में कोई ऐसी बच्ची है, क्या आपने उस देखा है कभी जिसकी माँ उसे बहुत प्यार करती हो? ठीक है, अब बच्चों आपके मन में सवाल आता होगा कि सर अगर मंगू जन्म से पागल है तो पहले मंगू के उम्र की बात करते हैं कि मंगू की उम्र क्या है। दो बार क्वेश्चन पूछा जाएगा कि मंगू की उम्र के बारे में क्या पूछा जाएगा, मंगू की उम्र के बारे में। तो बच्चों मंगू की जो उम्र है, मंगू की उम्र है, दो बार इसके उम्र के बारे में डिस्कस किया गया है, दो बार, दोनों कंफ्यूजन हम दूर करेंगे। पहला कंफ्यूजन बच्चों, मंगू की उम्र 12 वर्ष है। कितनी है? 12 वर्ष। एक जगह हम और आपको मंगू का उम्र बताएंगे लेकिन थोड़ी देर के बाद। <clears throat> अब बच्चों आपको मालूम है कि जब, <clears throat> जब आपके घर में कोई पागल लड़की होती है या गूंगी होती है, कोई भी बीमार मरीज होता है, तो आसपास वाले बहुत टोटके बताते हैं, बोलो हाँ या ना। जब आपके पास इलाज कराने के पैसे ना हो तो आसपास वाले लोग क्या बताते हैं? टोटके बताते हैं। अरे शिलाजीत खिलाओ ठीक हो जाएगी, अरे सरसों का तेल नींबू के साथ मिला के दो ठीक हो जाएगी, अरे यहाँ का मिट्टी दो ठीक हो जाएगी, वहां का पानी पिलाओ ठीक हो जाएगी। बोलो ऐसा होता है या नहीं? तुम्हारी पागल लड़की है, हाँ मैं एक बात बताता हूँ, एक वेद साहब आते हैं, वो पांच हजार रुपए का दवाई देंगे ठीक हो जाएगी। ऐसा होता है या नहीं होता है? यस सर, सब लोग एकदम डॉक्टर बन जाते हैं, सब लोग डॉक्टर बन जाते हैं। <laughs> ठीक है, तो जो भी गांव में आते थे, कोई भी वेद आते थे, कोई भी गांव में आते थे, तो वो सब मंगू की माँ को ठग कर चले जाते थे, सारे के सारे, ये खिलाओ बेटी ठीक हो जाएगी, वो खिलाओ बेटी ठीक हो जाएगी। ठीक है, तो एक है ना, एक वेद साहब आए थे, वेद होते हैं ना, पंडित साहब आए थे, उन्होंने बोला था, उन्होंने बोला था कि आपकी बेटी, आपकी बेटी किस महीने में बताओ, आपकी बेटी किस महीने में, जल्दी बताओ। उन्होंने वेद ने कहा था कि आपकी बेटी जो है, है ना, वैद्य ने कहा था कि आपकी बेटी जो है वो अगहन के महीने में, किस महीने में बच्चों बताओ, आपकी बेटी अगहन के महीने में ठीक हो जाएगी। किस महीने में बताओ? अगहन के महीने में। इसलिए माँ जो है वो अगहन महीने का इंतजार कर रही थी कि कब अगहन का महीना आएगा और कब मेरी बेटी ठीक हो जाएगी। तो बच्चों एग्जाम में पूछा जाएगा कि माँ के लिए कौन सा महीना आराध्य देव था, आराध्य देव, माँ के लिए कौन सा महीना आराध्य देव बन गया था बताओ। एग्जाम में पूछा जाएगा कि माँ के लिए कौन सा महीना आराध्य देव बन गया था, बच्चों क्लास को शेयर जरूर करना, एक बार सब लोग दम लगा दो, एक बार प्यारे बच्चों, power of Disha online classes her व्हाट्सएप ग्रुप पर, हर Telegram ग्रुप पर, ठीक है। तो पूछा जाएगा माँ के लिए कौन सा महीना आराध्य देव था, तो कहना बच्चों अगहन का महीना। लेकिन जब, जब है ना, जब ये अगहन महीना की चर्चा आएगा तो याद रखना बच्चों कि मंगू की उम्र उस समय बढ़ गई है। एग्जाम में पूछा जाएगा अगहन के महीने में मंगू कितने वर्ष की हो जाएगी, <clears throat> अगहन के महीने में <clears throat> मंगू कितने वर्ष की हो जाएगी। तो देखते हैं अगर किसी बच्चे ने अगर बुक पढ़ा है तो कमेंट बॉक्स में आंसर लिखेंगे कि अगहन के महीने में मंगू कितने वर्ष की हो जाएगी, ये बताओ। <clears throat> ठीक है, तो बच्चों अगहन के महीने में जो मंगू है, सबसे पहला आंसर आया किसका, आलोक कुमार का, धीरज कुमार का, शिवम कुमार का, मनोज कुमार का। ठीक है, अगहन के महीने में मंगू चौदह वर्ष की हो जाएगी। बच्चों कितने वर्ष की बताओ, चौदह वर्ष की मंगू हो जाएगी। अब बच्चों याद रखना, <clears throat> ठीक है, अब सब लोग देखो, <clears throat> जब आपके घर में कोई बीमार हो तो सब लोग कहते हैं कि भाई इसको अस्पताल लेकर जाओ, इसको यहाँ लेकर जाओ, इसको वहाँ लेकर जाओ। सब लोग कह रहे थे कि मंगू को अस्पताल लेकर जाएँ, लेकिन माँ अस्पताल का विरोध करती थी। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि मंगू के घर में अस्पताल का विरोध कौन करती थी, मतलब वो कहती थी कि मंगू अस्पताल नहीं जाएगी। तो बच्चों अस्पताल का विरोध कौन करती थी, तो अस्पताल का विरोध उसकी माँ करती थी। <clears throat> उसकी माँ है ना अस्पताल का विरोध करती थी। माँ अस्पताल को क्या मानती थी बताओ, माँ अस्पताल को क्या मानती थी? माँ जो है <clears throat> माँ जो है वो कहती थी कि अस्पताल जो है गौशाला होता है। अस्पताल क्या होता है, गौशाला होता है, और वहाँ किसी का इलाज नहीं हो सकता, वहाँ किसी का इलाज नहीं हो सकता। यानी माँ कहती थी कि मैं इसकी माँ होकर के इसका ध्यान नहीं रख सकती, <clears throat> मैं इसकी माँ होकर के इसका ध्यान नहीं रख सकती, तो अस्पताल वाले इसका ध्यान क्या रखेंगे, कैसे इसका ध्यान रखेंगे अस्पताल वाले। ठीक है, तो इसीलिए माँ, <clears throat> माँ, माँ अस्पताल को किसकी उपमा देती थी बताओ, माँ अस्पताल को किसकी उपमा देती थी, तो वो कहती थी कि अस्पताल गौशाला है और वहाँ हम मंगू को नहीं रखेंगे बच्चों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब क्या होगा, माँ भी आ, मतलब लोग कहते थे कि घर के लोग कहते थे मंगू मर जाए तो अच्छा है, मंगू मर जाए तो अच्छा है। माँ भी चाहती थी अगर मंगू नॉर्मल मौत से मर जाए तो माँ भी इसे छुटकारा मानती थी बच्चों। माँ, मन, माँ भी चाहती थी अगर मंगू मर जाए, लेकिन ऐसे नहीं कि खाना पीना नहीं मिलने की वजह से मर जाए या अपने से कहीं गिर के मर जाए, माँ ऐसा नहीं चाहती थी। माँ ये चाहती थी अगर मंगू नेचुरल तरीके से मर जाए, प्राकृतिक मौत मर जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। तो माँ है ना, माँ ये चाहती थी कि मंगू को अगर प्राकृतिक मौत मिले तो कोई दिक्कत नहीं है। कौन सी मौत चाहती थी मम्मी बताओ? माँ क्या चाहती थी, अगर मंगू को प्राकृतिक मौत मिले तो सही है, लेकिन बिना खाना दिए या गला घोट करके या ऐसे छोड़ करके हम मंगू को मरने नहीं देंगे। तो बच्चों चलिए अब हम मंगू को लेकर चलते हैं अस्पताल। <clears throat> कहाँ चलते हैं बच्चों बताओ? अब मंगू को लेकर हम कहाँ चलते हैं जल्दी बताइए।
ठीक है। <clears throat> तो बच्चों मंगू को लेकर हम अस्पताल चलते हैं, ठीक है। अब मंगू है जिसको पूरा गांव कहता है इसको अस्पताल ले जाओ, अस्पताल ले जाओ, अस्पताल ले जाओ, अस्पताल ले जाओ, लेकिन उसकी मम्मी कहती है कि हम अस्पताल लेकर नहीं जाएंगे। अब लेकर चलते हैं अस्पताल। लेकिन बच्चों इसके बीच में ही, इसके बीच में ही क्या होता है, मंगू के ही गांव की, मंगू के ही गांव की थोड़ी सी दूर गांव की कन्या विद्यालय की एक दूसरी लड़की पागल हो जाती है। मंगू के ही गांव की एक दूसरी लड़की पागल हो जाती है। तो मंगू के ही गांव की दूसरी पागल लड़की का कोई नाम बताओ, दूसरी पागल लड़की, दूसरी पागल लड़की का कोई नाम बताओ जो उसके ही गांव की होती है और वो पागल हो जाती है। जल्दी से। सूरज, क्या हो रहा है ये? हम्म, चलो जी, तो दूसरी पागल लड़की कौन थी? तो उसके ही गांव में दूसरी पागल लड़की थी बच्चों, जिसका नाम था कुसुम। क्या नाम था? <clears throat> दूसरी एक लड़की और पागल हो गई थी उसी के गांव में, जिसका नाम था बच्चों कुसुम। क्या नाम था? कुसुम, ठीक है। तो मंगू जब पागल थी तो मंगू को अस्पताल लेकर नहीं जाया गया, लेकिन जब दूसरी लड़की पागल हुई तो उसका नाम था कुसुम। कुसुम को लोग अस्पताल लेकर गए और कुछ ही दिनों के बाद कुसुम ठीक होकर के आ गई। तो माँ भी गई कुसुम के पास और माँ ने कुसुम से पूछा, बताओ वहाँ के डॉक्टर कैसे थे, वहाँ के नर्स कैसे थे, वहाँ टाइम पर खाना पीना मिलता था या नहीं मिलता था, वहाँ के लोग देखभाल करते थे या नहीं करते थे। तो वो लोग बिल्कुल, मंगू ने बोला अस्पताल में सब कुछ अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो बच्चों बताओ अस्पताल से कौन ठीक होकर के आ गई, है ना? अस्पताल से कौन ठीक कर आ गई, है ना, ठीक होकर आ गई, कुसुम ठीक होकर के आ गई, ठीक है, है ना। अब बच्चों जाना किसको है, अब बताओ अब किसको लेकर जाना है? तो अब लेकर के जाना है किसको? मंगू को लेकर जाना है अस्पताल, ठीक है। तो बच्चों अब <clears throat> माँ, मतलब कि सब गांव वाले बोलने लगे कि देखो कुसुम भी पागल हो गई थी, कुसुम ठीक होकर के आ गई और तुम अपने बेटी को घड़े में बैठा कर रखी है, कैसे ठीक होगा? ऐसा होता है ना बच्चों घर में, ऐसा गांव घर में होता है ना। हाँ, तो अब क्या हुआ कि माँ ने भी पहली बार बच्चों हिम्मत किया, माँ ने पहली बार हिम्मत किया, पहली बार हिम्मत किया। तो एग्जाम में पूछा जाएगा कि पहली बार किसने अस्पताल का विरोध नहीं किया, पहली बार किसने अस्पताल का विरोध नहीं किया? तो बच्चों आंसर लिखना, पहली बार किसने अस्पताल का विरोध नहीं किया बच्चों, नहीं किया। तो बोलो आंसर क्या बोलोगे? पहली बार किसने अस्पताल का विरोध नहीं किया? तो आंसर बच्चों माँ ने। ठीक है, माँ का भी मन पिघल गया और माँ भी सोचने लगी यदि कुसुम ठीक होकर के आ सकती है तो मेरी बेटी क्यों नहीं। तो माँ अब अस्पताल अकेले तो नहीं जाती बच्चों, अपने बेटी को लेकर माँ अकेले तो अस्पताल नहीं जाती। तो बताओ कि माँ किसके साथ अस्पताल गई? तो माँ ने, माँ ने एक क्या लिखा बच्चों? पत्र लिखा। एक क्या लिखा? पत्र लिखा। तो एग्जाम में पूछा जाएगा कि माँ ने मंगू को अस्पताल ले जाने के लिए किसे पत्र लिखा, किसे पत्र लिखा बताओ, है ना, कि माँ ने मंगू को अस्पताल ले जाने के लिए किसे पत्र लिखा? तो कहना बच्चों बड़े बेटे को। किसे? बड़े बेटे को। किसको? बड़े बेटे को उन्होंने पत्र लिखा। बड़े बेटे को माँ ने पत्र लिखा। ठीक है, और बच्चों अब उसका बड़ा बेटा आ गया। अब मंगू को अस्पताल ले जाने की बारी थी। बच्चों गांव के सभी लोग जुट गए। आप सोचो आपके गांव में अगर ऐसा होता, कोई पागल लड़की को 12 साल के बाद अस्पताल ले जाया होता, मतलब 14 साल के बाद अस्पताल लेकर जाना होता, तो कितनी भीड़ लगती सोचो। तो उसके यहाँ पर पूरा भीड़ लग गया, मंगू अस्पताल जाएगी, मंगू अस्पताल जाएगी, मंगू अस्पताल जाएगी। तो बच्चों अब उसको लेकर जाया गया गाड़ी में। तो बताओ मंगू को किस गाड़ी में बैठाकर अस्पताल ले जाया गया? पहले तो आगे ट्रेन लगी थी, ट्रेन में जाने से पहले बच्चों मंगू को घर से किस गाड़ी में ले जाया गया? पूछा जाएगा कि मंगू को घर से किस गाड़ी में ले जाया गया, तो गाड़ी का नाम बताओ। तो बच्चों मंगू को घर से ले जाया गया बैलगाड़ी में। किस गाड़ी में बच्चों बताओ? बैलगाड़ी में इसको घर से ले जाया गया, बैलगाड़ी में इसको घर से ले जाया गया। अब इसको घर से बैलगाड़ी में लेकर फिर ट्रेन में बैठाया गया। तो ट्रेन में आपको पता है ना कई तरह के लोग होते हैं जो फालतू में आपको ज्ञान बांटेंगे। ओहो, इतनी पतली लड़की है, इतनी सूखी लड़की है, इसको अस्पताल लेकर जा रहे हो, ये तो बिना खाना पीना मिलने के कारण वहीं और लकड़ी बन जाएगी। कोई दूसरा आदमी कहता है कि मेरे गांव की एक बुढ़िया अस्पताल गई है, पाँच साल से अस्पताल में है, अभी तक वो ठीक नहीं हुई। और कोई तीसरा बोलता है इसका घर में देखभाल करने वाला कोई नहीं है क्या, इसकी माँ नहीं है क्या जो इसको जाकर अस्पताल में छोड़ रहे हैं। अब इसकी माँ बगल में बैठ करके चुपचाप सुन रही थी। सोचो माँ पर क्या बीता होगा जब ऐसे लोग फीडबैक देंगे अस्पताल का कि अस्पताल इतना घटिया जगह है, वहाँ इसको ले जा करके रखा जाए, ये तो दो चार दिन में मर जाएगी या सूख करके लकड़ी हो जाएगी या और पागल हो जाएगी। तो बोलो माँ पर क्या बीत रही होगी।
ठीक है, तो बच्चों माँ रोने लगी। माँ क्या करने लगी? ट्रेन में बैठे लोगों की बात को सुनकर माँ क्या करने लगी? तो माँ बच्चों अंदर ही अंदर रोने लगी, रोने लगी। पर वह पर वह डर से उसका मन कर रहा था, उसका मन कर रहा था कि यहाँ से बेटी को हम वापस लेके चले जाएं, अभी भी हम बेटी को वापस लेकर चले जाएं, ऐसा माँ के मन में विचार आ रहा था। लेकिन उसे अपने बेटे से डर लग रहा था कि अगर हम कहीं बोलें कि बेटा इसको वापस लेके चलो तो बेटा क्या हो जाएगा बताओ, बेटा क्या होगा? बेटा गुस्सा हो जाएगा बच्चों, इसलिए वह वापस नहीं ले गई। अब ये इसे अस्पताल लेकर पहुंच गई, अस्पताल पहुंच गई। अब बच्चों हम लोग कहाँ हैं जल्दी बताओ। आप लोगों ने शायद बच्चों क्लास को लाइक नहीं किया है, तो हर बच्चा जिसको कहानी सुनने में अच्छा लग रहा है एक बार लाइक करें, गुरुजी के लिए सब लोग लाइक करें। और बताइए अब हम लोग कहाँ पर हैं बताइए। सर हम लोग अस्पताल में हैं। अब अस्पताल में जब हैं तो अस्पताल में जब हम जहाँ पागलों का अस्पताल होता है तो कितना सुंदर होगा आपको पता है। कुछ पागल इधर बाल ऐसे ऐसे कर रहे हैं, कुछ पागल मान के चलो दौड़ रहे हैं, कुछ पागल एक दूसरे को मार रहे हैं। ऐसी स्थिति को देखकर माँ और डर गई। माँ ने देखा अरे यहाँ तो बहुत स्थिति खराब है। तो फिर भी फिर भी इसके बेटे ने इसका पर्चा कटवाया। इसका असर पिताजी नहीं थे क्या? नहीं, पिताजी नहीं थे बच्चों। फिर इसके भाई ने जाके पर्चा कटवाया। फिर जो मतलब मजिस्ट्रेट होते हैं उससे उन्होंने आ, मतलब क्या लिया, आदेश लिया, ठीक है। और फिर नर्स लोगों को बोला कि हमें इसे भर्ती करना है। तो माँ माँ के मन में कुछ सवाल आने लगा। आप भी बच्चों अगर किसी को लेकर जाओगे अस्पताल में भर्ती करने तो क्या आपके मन में सवाल नहीं आएगा? तो माँ के मन में बहुत सवाल आने लगा। जैसे कि हम क्या बोल रहे हैं, मंगू इतनी पागल थी वो खुद से पेशाब करने भी नहीं जा सकती थी, बाथरूम वगैरह भी खुद से नहीं जा सकती थी, ना तो खाना खा सकती थी, ना तो नहा सकती थी, कुछ भी नहीं कर सकती थी। तो माँ के मन में कौन कौन से सवाल आएंगे बोलो। तो माँ के मन में पहला सवाल आया, क्या यहाँ इसका देखभाल किया जाएगा? बगल से एक नर्स ने बोला हाँ इसका बिल्कुल देखभाल किया जाएगा। माँ का दूसरा सवाल, ये अपने से पेशाब या बाथरूम नहीं जा सकती है, टॉयलेट नहीं जा सकती है, तो क्या इसको यहाँ लेकर जाया जाएगा? तो उधर से उत्तर मिला हाँ ये सुविधा है। बोला कि ये खुद से खाना नहीं खा सकती है, क्या इसको खाना खिलाया जाएगा? तो वहां से नर्स ने बोला कि हम अपने हाथ से कोर बना बनाकर खिलाते हैं, कोर बना बनाकर खिलाते हैं। ये आंसर आया। कहा कि लाइट में, रोशनी में इसे रात को नींद नहीं आती, रोशनी में इसे रात को नींद नहीं आती, तो यह कैसे सोएगी?
तो जवाब मिला, जिन लोगों को नींद नहीं आती है उन्हें नींद की दवा दी जाती है। अस्पताल में क्या बोला कि जिन लोगों को नींद नहीं आती है उसे नींद की दवा दी जाती है। फिर माँ ने पूछा, कहीं कोई उपद्रवी पागल या मतलब मतलब छिटाली लोग होता है ना, कहीं कोई दूसरा पागल इसके ऊपर हमला कर दे तो, इसको मार दे तो, इसका जवाब मिला कि जो मारपीट करने वाले पागल होते हैं यानी उपद्रवी पागल होते हैं उसको दूसरे कमरे में रखा जाता है। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि कैसे पागलों को दूसरे कमरे में रखा जाता है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा कैसे पागलों को दूसरे कमरों में रखा जाता है, कैसे पागलों को दूसरे कमरों में रखा जाता है। तो कहना बच्चों उपद्रवी पागलों को, क्या बोलना, उपद्रवी पागलों को दूसरे कमरे में रखा जाता है। ठीक है, दूसरे उपद्रवी पागलों को दूसरे कमरे में रखा जाता है। अब माँ लगभग सारे बात को समझ गई है ना। अब माँ का एक और क्वेश्चन था कि क्या मैं, क्या मैं उस कमरे को देख सकती हूँ जहाँ मंगू को रखा जाएगा। माँ का सवाल क्या हुआ बच्चों बताओ, माँ ने क्या पूछा, क्या मैं उस कमरे को देख सकती हूँ जिस कमरे में मंगू को रखा जाएगा। तो बच्चों पता है क्या जवाब मिला, बोलो बोलो क्या जवाब मिला। जवाब मिला कि उधर किसी को जाने को नहीं मिलता है, उधर किसी को भी जाने को नहीं मिलता है। तो क्या माँ को कमरा दिखाया गया बच्चों, क्या माँ को कमरा दिखाया गया? बोलो यस और नो, यस और नो। नहीं सर, माँ को कमरा नहीं दिखाया गया, माँ को कमरा नहीं दिखाया गया। ठीक है, अब मंगू है ना और नर्स लोग, नर्स लोग बच्चों, नर्स लोग जो थे, नर्स लोग जो थे इसको लेकर के कमरे में चले गए। नर्स लोग इसको लेकर कमरे में चले गए। ऐसा लग रहा था जैसे माँ का कलेजा फट रहा था बच्चों। माँ का कलेजा क्या हो रहा था बताओ, माँ का कलेजा क्या हो रहा था, माँ का कलेजा कैसे लगता है फट रहा था। उसकी बेटी जिसे उन्होंने चौदह साल से अपने सीने से लगा कर रखा है, जिसको पेशाब करने तक माँ ही लेकर जाती थी, जिसको अपने हाथ से खिलाती थी, है ना, उस माँ का कलेजा अब फटने लगा है क्योंकि उसकी बेटी मंगू उससे अलग हो रही है। माँ के आंख से आंसू रुकते नहीं थे, गले से आवाज नहीं निकलता था। ठीक है, और मंगू को अस्पताल लेकर चला गया और उसकी माँ ऐसा मानो कि जैसे वो मर जाएगी वहीं पर। ठीक है, अब भर्ती करने के बाद माँ और बेटे दोनों कहाँ आए बताओ, दोनों घर वापस आए, दोनों घर वापस आए। अगर पूछा जाएगा बच्चों कि घर वापस कितने बजे आए, घर वापस कितने बजे आए, तो बच्चों कहना कि दोनों मंगू को अस्पताल में छोड़कर वापस पौने ग्यारह बजे आए। कितने बजे बच्चों? दस पैंतालीस, दस पैंतालीस पीएम या कह सकते हैं रात पौने ग्यारह बजे। तो बच्चों पौने ग्यारह बजे मंगू को अस्पताल में छोड़कर वापस आए। अब बच्चों दूसरी बात है कि उसके जो पड़ोसी थे, जो मंगू के पड़ोसी थे, उन्होंने खाना बनाकर रखा था कि मंगू की माँ और उसके भाई जब आएंगे तो हम उन्हें खिलाएंगे। ऐसा होता है ना बच्चों, जब हम कहीं बाहर जाते हैं और रात को आने वाले होते हैं तो हमारे आसपास के मौसी, चाची, मामी, मतलब कोई भी जो है वो हमारे लिए खाना बनाकर रखती है अगर हमारा अच्छा संबंध होता है तो। तो अगर एग्जाम में पूछा जाएगा कि मंगू की माँ और उसके भाई के लिए खाना बनाकर किसने रखा था, खाना बनाकर किसने रखा था, तो कहना बच्चों किसने रखा था खाना, खाना किसने रखा था, तो कहना बच्चों पड़ोसी ने। किसने? पड़ोसी ने खाना रखा था। अगर पूछा जाए कि वापस किस गाड़ी में आई ना, वापस किस गाड़ी में आई, तो बच्चों वापस किस गाड़ी में आई थी, तो कहना कि वापस ये आई थी किसमें, घोड़ा गाड़ी में। किसमें? घोड़ा गाड़ी में वापस आई थी, घोड़ा गाड़ी में वापस आई थी। बच्चों मंगू की माँ मंगू से इतना प्यार करती थी, मंगू की माँ मंगू से इतना प्यार करती थी कि थोड़ा सा उसे टच भी करने से वो डरती थी। ठीक है, तो इस कहानी में एक वाक्य है, याद रखना, एक वाक्य है कि पराई माँ ही कान छेदती है। क्या अपनी माँ कान छेद पाएगी? बताओ हाँ या ना। अपनी माँ कान नहीं छेद पाएगी क्योंकि उसे दर्द होता है कि मैं अपनी बेटी का कान छेदूंगा तो कहीं बेटी को दर्द ना हो जाए। तो बच्चों एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि पराई माँ ही कान छेदती है, यह किस कहानी का वाक्य है? पराई माँ ही कान छेदती है, पराई माँ ही कान छेदती है, यह किस कहानी का वाक्य है? तो बच्चों कहना है पराई माँ ही कान छेदती है, यह किस, पराई माँ ही कान छेदती है किस कहानी का है? तो बच्चों कहना ये माँ कहानी का है। किसका है बच्चों? माँ कहानी का है कि पराई माँ ही कान छेदती है। ठीक है, अब मंगू की माँ कहाँ आ गई बच्चों बताओ? पौने ग्यारह बजे पहले ट्रेन में बैठकर फिर घोड़ा गाड़ी में बैठकर, क्योंकि स्टेशन घर से दूर होता है तो स्टेशन से घर आने के लिए उन्होंने घोड़ा गाड़ी का प्रयोग किया होगा। और घोड़ा गाड़ी से आने के बाद अब मंगू कहाँ है बताओ? अब इस कहानी में मंगू कहाँ है? सर नजम्मा, अरे नजम्मा यहाँ नहीं है बच्चों, नजम्मा। ठीक है, अब मंगू कहाँ है? अस्पताल में। और मंगू की माँ कहाँ है? घर में। क्या मंगू की माँ शांत बैठी होगी?
आप और हम डेली लाइव क्लास करते हैं, एक दिन गुरुजी लाइव नहीं आते हैं तो आप मन ही मन सोचते हैं पता नहीं क्या हुआ होगा। मैं जब बच्चों एक बार गांव गया था और गांव से मैंने वीडियो बनाया था कि बच्चों मैं ज़रूरी काम से गांव आया हूं, तो कम से कम 100 बच्चों ने कॉल करके पूछा कि सर कौन सा ज़रूरी काम, कोई दिक्कत तो नहीं है ना सर, कुछ प्रॉब्लम है तो हमें बताइए सर, हम आपकी मदद करेंगे। तो बच्चों अब जब हम लोग एक टीचर और स्टूडेंट में इतना प्यार हो सकता है तो सोचो उसकी माँ, उसकी माँ क्या सोच रही होगी। हरदम मन ही मन मंगू मंगू मंगू, बेटी खा लेना टाइम से, बेटी टाइम से खा लेना, कपड़े गीले मत करना, यहाँ वहाँ पेशाब मत करना, मंगू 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 मंगू। माँ जो है बच्चों हमेशा मंगू मंगू करते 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 रह रही थी, ठीक है। उसके साथ में बेटा था। अब माँ और बेटा दोनों आकर के माँ घर में सो गई, ठीक है, घर या बरामदा जहां पर हो, ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है। अब बच्चों है ना, मान लो ये कमरे हैं, तो यहाँ पर बेटा सो गया, यहाँ बेटा सो गया और यहाँ पर माँ सो गया। कौन सो गया? माँ। बच्चों आपको इसमें जो है बेटा जो है वो उतना प्यार बहन से नहीं करता था, बेटा जो है बहन से उतना प्यार नहीं करता था, लेकिन जब वो अस्पताल लेकर गया, जब वो अपनी बहन को अस्पताल लेकर गया तो बच्चों रास्ते में उन्हें अपने बहन के प्रति बहुत प्रेम हुआ। क्या हुआ बच्चों? अपने बहन के प्रति रास्ते में क्या हुआ बताओ? बहुत प्रेम हुआ। क्या हुआ? बहुत प्रेम हुआ। और उन्हें भी ऐसा लगा कि यदि मेरी माँ, यदि मेरी माँ इतना प्यार करती है अपनी बेटी से, तो मैं भी तो इसका भाई हूँ, मैं इसको क्यों ना प्रेम करूं। तो बच्चों रात भर माँ रो रही थी, है ना। रात भर माँ क्या कर रही थी बच्चों बताओ? रात भर माँ क्या कर रही थी? रो रही थी, ठीक है। और इसके भाई ने मन ही मन सोचा, इसके भाई ने मन ही मन सोचा कि सुबह उठते ही, सुबह उठते ही माँ को मैं ये बता दूंगा, सुबह उठते ही माँ को मैं ये बता दूंगा कि मैं भी मंगू से कितना प्रेम करता हूँ और अब मंगू को ठीक करने की जिम्मेदारी मेरी है। इसका भाई मन ही मन क्या सोचा बताओ? इसका भाई मन ही मन क्या सोचा कि मैं सुबह उठकर, मैं सुबह उठकर माँ को ये बता दूंगा कि मैं भी मंगू से कितना प्यार करता हूँ, मैं भी मंगू से कितना प्यार करता हूँ और अब मंगू को ठीक करने की जिम्मेदारी मेरी है। लेकिन बच्चों जब सुबह हुई तो ये मत सुनना, नहीं तो रोने लगोगे। <laughs> ठीक है, ये मत सुनना, <laughs> वीडियो से भाग जाओ सब लोग, ठीक है, ये मत सुनना। जब सुबह हुई, जब सुबह हुई, जब सुबह हुई तो देखा, जब सुबह इनका बेटा सोकर उठा तो देखा गांव वाले गांव वाले एक औरत को घेर कर बैठे हैं। गांव वाले एक औरत को घेर कर बैठे हैं। जब सुबह हुई तो देखा कि गांव वाले एक औरत को घेर कर बैठे हैं, घेर कर बैठे हैं और ये औरत और ये औरत बिल्कुल पागल हो चुकी है। ये औरत बिल्कुल क्या हो चुकी है बच्चों, बताओ? पागल हो चुकी है। ये औरत बिल्कुल क्या हो चुकी है? पागल हो चुकी है। पूरे गांव वाले इसे घेर कर बैठे हैं। बताओ वो औरत कौन थी? बताओ वो औरत कौन थी जो बिल्कुल पागल हो चुकी है? बच्चों बताओ वो औरत कौन थी जो बिल्कुल पागल हो चुकी है? <laughs> बताओ बच्चों वो औरत कौन थी जो बिल्कुल पागल हो चुकी है? ये थी मंगू की माँ। ये थी बच्चों मंगू की माँ। मंगू की माँ थी जो अपने बेटी की याद में, जो अपनी <laughs> बेटी की याद में पूरी तरह से पागल हो चुकी थी। ठीक है, अब इसे नहीं पता था कि मेरी बेटी कौन है, इसे नहीं पता था कि मेरा बेटा कौन है, इसे नहीं पता था कि मैं कौन हूँ, इसे नहीं पता था कि मेरी हालत कैसी है, इसे ये भी नहीं पता था कि ये लोग कौन हैं। इसे बस एक चीज़ पता था, बस एक चीज़ पता था, मंगू मंगू मंगू। ठीक है, तो प्यारे बच्चों इस कहानी से आपको क्या सीख मिली एक बार मुझे ज़रूर बताना। भाई का शादी नहीं हुआ था सर? बिल्कुल हो गया था बच्चों। दोनों बड़े भाई थे और दोनों भाई की शादी हो गई थी और इनकी जो भाभियां थी वो बिल्कुल नहीं देखना चाहती थी। वो वो माँ के प्रेम को कहती थी कि बुढ़िया ढोंग करती है, माँ ढोंग करती है, माँ के लाड़ प्यार ने ही इसे पागल बना दिया है। भाभी क्या बोलती थी बताओ? <laughs> भाभियाँ कहती थी कि माँ के लाड़ प्यार ने ही इसे पागल बना दिया है। पर हकीकत क्या है बच्चों, वो आप समझते हो और मैं समझता हूँ। ठीक है, तो प्यारे बच्चों कैसी लगी कहानी, इस कहानी से आपने क्या सीखा एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। बच्चों सूरज कुमार हैं हमारे साथ, मुस्कान कुमारी हैं, योगेंद्र कुमार हैं हमारे साथ, इम्तियाज हैं, सब लोग जुड़े हैं, बहुत अच्छा लग रहा है बच्चों, है ना। चलो तो आप सभी लोग देख रहे हैं इस कहानी से आपने क्या सीखा बच्चों। ठीक है, इस कहानी से हमने सीखा कि बच्चों जीवन में कुछ भी हो जाए एक इंसान को मत भूलना। <laughs> जीवन में कुछ भी हो जाए एक इंसान को मत भूलना, वो है बच्चों माँ।
वो है माँ। क्योंकि अगर आपकी माँ के सामने, अगर आप लड़का हो, अगर आपकी माँ के सामने अमिताभ बच्चन को खड़ा कर दिया जाए और आपको खड़ा कर दिया जाए और आपके माँ से पूछे कि दोनों में अच्छा कौन है, तो आपकी माँ कहेगी मेरा बेटा अच्छा है। अगर आप एक लड़की हैं, आपके सामने अगर ऐश्वर्या राय को खड़ा कर दिया जाए और आपको खड़ा कर दिया जाए, चाहे आपके नाक नक्शे अच्छे नहीं हो, चाहे मेरी बच्ची तुम कितनी भी काली क्यों ना हो, फिर भी तुम्हारी माँ यही बोलेगी कि मेरी बेटी सबसे अच्छी है। तो आ, मैं आज आप लोगों से हाथ जोड़कर निवेदन करना चाहता हूँ, प्रार्थना करना चाहता हूँ, मैं एक शिक्षक हूँ बच्चों, कि आप सभी लोग कोई भी ऐसा काम नहीं करना जिसकी वजह से जिसकी वजह से आपके माँ का ना आपके माँ के दिल को ठेस पहुँचे। मैं फिर से यही कहूँगा, माँ तेरे पसीने की हर एक बूंद को, माँ तेरे पसीने की हर एक बूंद को मोती सा चमकाऊँगा मैं, तू सपने बड़े देखना पूरा करके दिखलाऊँगा मैं। तो माँ के सपने को बच्चों हमेशा पूरा करना, माँ को हर वो खुशी देना जिसके लिए वो हकदार है। ठीक है, तो चलिए बच्चों, क्या इस चैप्टर का एक बार एक बार टेस्ट हो जाए, बताओ। <clears throat> ठीक है, यहाँ से सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाएँगे कि मंगू के प्रति माँ और उसके परिवार के अन्य सदस्य का क्या व्यवहार था। तो उत्तर लिखना बच्चों कि माँ मंगू को जान से भी ज़्यादा प्यार करती थी, हमेशा सीने से लगाकर रखती थी, जबकि उसके परिवार के अन्य सदस्य मंगू से उतना प्यार नहीं करते थे। भाभियाँ मंगू को घर का बोझ समझती थी और बड़ी बहन कम्मो भी अपनी बहन को अच्छे से प्रेम नहीं करती थी। अगला क्वेश्चन पूछा जाएगा कि माँ मंगू को अस्पताल में भर्ती करना क्यों नहीं चाहती थी? तो उत्तर लिखना, माँ मंगू को अस्पताल में भर्ती करना नहीं चाहती थी क्योंकि माँ को हमेशा इस बात का डर था कि अस्पताल में मंगू का अच्छे से ख्याल नहीं रखा जाएगा। लिख दोगे बच्चों, बताओ हाँ या ना। अगला क्वेश्चन पूछा जाएगा कि <clears throat> कि बच्चों कि मंगू मंगू के बारे में लिखें। एग्जाम में पूछा जाएगा कि मंगू के बारे में लिखें। ठीक है, तो लिखना है बच्चों कि मंगू माँ कहानी की एक प्रमुख पात्रा है। मंगू एक 12 वर्ष की लड़की है जो जन्म से ही पागल और गूँगी है। मंगू को उसकी माँ जान से भी ज़्यादा प्यार करती है, परंतु उसके परिवार के अन्य सदस्य मंगू को प्यार नहीं करते हैं। ठीक है, तो ये सब क्वेश्चन पूछा जाएगा बच्चों, लिख दोगे तो जल्दी बताओ यस और no. Yes sir, yes sir. चलो, दुनिया की सबसे बड़ी योद्धा माँ होती है सर, आपने कहा बिल्कुल होती है बच्चों। तो आइए एक छोटा सा टेस्ट देते हैं और इस टेस्ट में पता चलेगा कि आप कितना अच्छा पढ़ने वाले हो और कितना चीज़ों को आपने बहुत अच्छे से बच्चों ध्यान दिया है। आ जाओ, एक बार लाइक कर दो, यहाँ से कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, इस बात की मैं गारंटी देता हूँ। लाइक की संख्या 1.6 के होनी चाहिए, तो हर एक बच्चा क्लास को लाइक करेगा, हर एक बच्चा क्लास को लाइक करेगा, हर एक बच्चा। चैनल पर पहली बार है, सब्सक्राइब करके रखिए बच्चों। इसका नोट्स कल नहीं आज मिल जाएगा, ठीक है, आज ही इसका नोट्स मिल जाएगा। आइए बच्चों, सबसे पहला क्वेश्चन है कि माँ कहानी के लेखक कौन है। माँ कहानी के लेखक कौन है? जल्दी बताओ स्पीड में। तो माँ कहानी के लेखक बच्चों आप सभी को पता है, इसके लेखक ईश्वर पेटलीकर हैं। कौन है? ईश्वर पेटलीकर। पूछा जाए बच्चों की माँ कहानी किस भाषा की है, पूछा जाए माँ कहानी किस भाषा की है, तो कहना बच्चों माँ कहानी गुजराती भाषा की है, गुजराती भाषा। अगला क्वेश्चन नंबर तीन पूछा जाएगा, इसके अनुवादक कौन है? इसके अनुवादक कौन है? जल्दी बताओ इस कहानी के अनुवादक कौन है? गुरुजी ईश्वर पेटलीकर ने तो लिखा है, पर हम जो पढ़ रहे हैं, हम जो पढ़ रहे हैं इसके जो अनुवादक हैं वो कौन है? गोपाल दास नागर। कौन है? गोपाल दास नागर इसके अनुवादक हैं। पूछा जाए बच्चों कि ये बताओ इस माँ कहानी की प्रमुख पात्रा कौन है? प्रमुख पात्रा कौन है? तो बच्चों कहना माँ कहानी की प्रमुख पात्रा मंगू है बच्चों, मंगू। अगर आपसे पूछा जाए कि है ना जन्म से ही पागल और गूँगी कौन थी? जन्म से ही पागल और गूँगी कौन थी? जन्म से ही पागल और गूँगी कौन थी? तो कहना बच्चों <laughs> कि मंगू जन्म से ही पागल और गूँगी थी। पूछा जाएगा कि माँ की कितने संतानें हैं? माँ की कितनी संतानें हैं? माँ की कितनी संतानें हैं? तो बच्चों कहना कि माँ की कुल चार संतानें हैं। माँ की कुल चार संतानें हैं। पूछा जाएगा <laughs> कि मंगू के अलावे माँ की कितनी संतानें हैं? मंगू के अलावे माँ की कितनी संतानें हैं? कहना बच्चों मंगू के अलावे तीन संतानें हैं। मंगू की बड़ी बहन का नाम बताओ, मंगू की बड़ी बहन का नाम बताओ। तो कहना गुरुदेव मंगू की बड़ी बहन का नाम कमू था। क्या था? कमू। कहते हैं कि मंगू की गांव की दूसरी पागल लड़की कौन थी? मंगू की गांव की दूसरी पागल लड़की का नाम बताओ, दूसरी पागल लड़की। तो कहना मंगू की गांव की दूसरी पागल लड़की का नाम कुसुम था। क्या था? कुसुम। बच्चों कहते हैं कौन। <clears throat> अगला आता है माँ अस्पताल को क्या समझती थी? माँ अस्पताल को क्या समझती थी? तो बच्चों माँ अस्पताल को <laughs> गौशाला समझती थी। माँ अस्पताल को गौशाला समझती थी। अगला आएगा किसने पहली बार अस्पताल का विरोध नहीं किया? किसने पहली बार <laughs> अस्पताल का विरोध नहीं किया? तो कहना बच्चों माँ, माँ ने विरोध नहीं किया। अगला क्वेश्चन पूछा जाएगा बारहवां नंबर। अगला क्वेश्चन पूछा जाता है बच्चों कि पराई माँ ही कान छेदती है, ऐसा किस कहानी में कहा गया है? पराई माँ ही कान छेदती है, ऐसा किस कहानी में कहा गया है? किस कहानी में कहा गया है? तो बच्चों पराई माँ ही कान छेदती है ये कहा गया है माँ कहानी में। किसमें बच्चों? माँ कहानी में कहा गया है। पूछा जाएगा काला पानी उपन्यास के लेखक कौन है? काला पानी उपन्यास के लेखक कौन है? देखिए बच्चों फटाफट से आंसर आना स्टार्ट हो गया। इतना अच्छा लगता है आप लोगों के साथ पढ़ने में बच्चों, पढ़ाने में बहुत मजा आता है मुझे, ठीक है ना।
काला पानी उपन्यास के लेखक कौन है? तो कहना बच्चों जल्दी से सबसे पहला आंसर एक बार देख लें हम आप लोगों के। काला पानी उपन्यास के लेखक कौन है? सभी के उत्तर आ रहे हैं गुरुजी। <laughs> ईश्वर पेटलीकर कौन है? ईश्वर पेटलीकर जो है वो काला पानी है ना, पेटलीकर हैं बच्चों, ठीक है। और अगर आप अगला पूछा जाए खून की सगाई बच्चों, खून की सगाई, खून की सगाई कहानी के लेखक कौन है? तो भी कहना बच्चों ईश्वर पेटलीकर, ईश्वर पेटलीकर। मंगू को अस्पताल ले जाने के लिए माँ ने किसे पत्र लिखा? मंगू को अस्पताल ले जाने के लिए माँ ने किसे पत्र लिखा बताओ? माँ ने किसे पत्र लिखा? तो मंगू को अस्पताल ले जाने के लिए माँ ने किसे पत्र लिखा? तो बच्चों बड़े बेटे को, बड़े बेटे को लिखा था, बड़े बेटे को पत्र लिखा था। अगला, मंगू को किस गाड़ी में अस्पताल ले जाया गया? मंगू को किस गाड़ी में अस्पताल ले जाया गया, आप ये बता सकते हैं मुझे? यस गुरुजी, मंगू है ना, माँ किस गाड़ी में ले जाया गया? तो बच्चों बैलगाड़ी में। किसमें? बैलगाड़ी में। वापस किस गाड़ी में ले जाया गया है ना, आया बच्चों, है ना, यानी कि मंगू की माँ जो थी और उसके भाई वापस किस गाड़ी में आए? वापस किस गाड़ी में आए बताओ? <laughs> वापस किस गाड़ी में आए? तो कहना बच्चों घोड़ा गाड़ी में, घोड़ा गाड़ी में। मंगू को अस्पताल में छोड़कर उसकी माँ कितने बजे वापस आई? मंगू को अस्पताल छोड़कर उसकी माँ कितने बजे वापस आई बताओ बच्चों। टेस्ट दो, टेस्ट से कभी डरो मत, टेस्ट से कभी मत डरो। और आप एक Disha Online Classes के स्टूडेंट हैं तो आपको तो कभी नहीं डरना चाहिए बच्चों, टेस्ट से कभी भी मत डरिए, पूरा टेस्ट लगाइए, है ना। तो बच्चों कितने बजे वापस आई? तो 10:45 में, 10:45 पीएम में वापस आई, 10:45 पीएम में वापस आई बच्चों। पूछा जाए कि है ना कि मंगू की माँ के लिए खाना किसने बनाया था? मंगू की माँ के लिए खाना किसने बनाया था? तो मंगू की माँ के लिए खाना बनाया था पड़ोसी ने। किसने? पड़ोसी ने बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20 है बच्चों, लास्ट क्वेश्चन है कि मंगू की याद में कौन पागल हो गई? मंगू की याद में पागल कौन हो गई थी बच्चों, बताओ जल्दी से, ठीक है। तो मंगू की याद में पागल कौन हो गई थी? तो बच्चों उसकी माँ पागल हो गई थी, माँ पागल हो गई थी। आ जाओ अब चलते हैं सब्जेक्टिव क्वेश्चन। सब्जेक्टिव क्वेश्चन बच्चों हमने बोला, ठीक है, सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा कि माँ मंगू को अस्पताल में भर्ती क्यों नहीं करना चाहती थी? माँ मंगू को अस्पताल में, अस्पताल में भर्ती क्यों नहीं करना चाहती थी? भर्ती क्यों नहीं करना चाहती थी? लिख दोगे बच्चों जल्दी से? यस लिख दीजिए सर, लिख देंगे, ठीक है। बताओ कोई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन छूटेगा आपसे? हाँ या ना? कोई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपसे छूटेगा? यस और नो बताओ। नहीं छूटेगा सर, नहीं छूटेगा। कोई भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपसे आपको ऐसा लगता है छूट सकता है? नहीं बच्चों, कोई भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं छूटेगा। <laughs> सब्जेक्टिव क्वेश्चन देखो कि माँ मंगू को अस्पताल में भर्ती क्यों नहीं करना चाहती थी? क्योंकि माँ, आंसर लिखेंगे, माँ मंगू को अस्पताल में भर्ती इसलिए करना नहीं चाहती थी क्योंकि माँ को हमेशा डर रहता था कि अस्पताल में मंगू का अच्छे से देखभाल नहीं किया जाएगा। मैं मंगू को दिन, मैं मंगू की दिन रात सेवा करती हूँ, इस तरह से अस्पताल में मंगू की सेवा कौन करेगा? ठीक है बच्चों, किसके शब्दों में लिखना है बताओ। परीक्षार्थी यथासंभव अपने शब्दों में उत्तर दें। तो आंसर किसके शब्दों में होगा? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, किसके शब्दों में होगा? सूरज एक नोट्स दे रहे हैं बच्चों को, दिखा दीजिए तो। ठीक है, नोट्स दे रहे हैं, दिखा दो जल्दी से। तो बच्चों इसका नोट्स आपको लेना है ना, जल्दी बोलो। नोट्स हम भेज रहे हैं, वहां पर आप इस पर शो करा दो। बच्चों जल्दी बताओ, आपको नोट्स चाहिए ना इसका? जल्दी बोलो, यस और नो। सबको चाहिए नोट्स? ठीक है, तो प्यारे बच्चों आप सभी को इसका नोट्स चाहिए है ना। एक सेकेंड, नोट्स देखोगे इसका? जल्दी बोलो। यस गुरुजी हमें नोट्स चाहिए, नोट्स चाहिए। लो बच्चों हम दिखा देते हैं आप सभी को नोट्स। ठीक है, ये नोट्स आपके लिए मैं आज ही डलवा दूंगा। कल मैंने प्रकाश का परावर्तन और अपवर्तन डलवा दिया था। कितने बच्चों को नोट्स मिला? हाथ खड़ा करो जल्दी से। यस गुरुजी मुझे मिल गया, मुझे मिल गया। ठीक है, हाँ गुरुजी मुझे नोट्स चाहिए। ठीक है, मैथ होगा सर? हाँ <laughs> आज लंबी क्लास होगी मैथ की, आठ बजे बच्चों, अभी मैथ की क्लास है। लो बच्चों ये है अपना नोट्स, ये है अपना नोट्स। देखो बच्चों इस नोट्स में सब कुछ लिखा हुआ मिलेगा, इस नोट्स में सब कुछ लिखा हुआ मिलेगा। ये है बच्चों दही वाली मगम्मा। बस पांच मिनट में बच्चों इसको प्रिंट करवा लेना, घर बैठे याद करना। ठीक है, अच्छा जो चैप्टर आज पढ़ाएं उसको दिखाओ ना सर। अच्छा आज कौन सा चैप्टर पढ़ाएं सूरज? माँ वाला ना। आ जाओ बच्चों देखते हैं माँ कहानी। <laughs> इसमें कोई दो चार पॉइंट और हम ऐड करवा देंगे माँ कहानी का। देखो बच्चों ये हमारा नोट्स है, यहाँ सब कुछ लिखा हुआ है। क्या लिखा है? इस कहानी के लेखक और कथाकार ईश्वर पिटलीकर हैं, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट साफ साफ नहीं दिख रहा है। दूसरा पॉइंट, हम्म अच्छा अच्छा कोई बात नहीं बच्चों, नहीं दिख रहा है तो दिखेगा। इस कहानी के अनुवादक गोपाल दास नागर हैं। मंगू की माँ की चार संतानें थी। मंगू के गांव की दूसरी पागल लड़की कुसुम था। मंगू के बड़ी बहन का नाम कमू था। मंगू की माँ के लिए अस्पताल गौशाला था। माँ मंगू को अस्पताल में भर्ती नहीं करना चाहती थी। बच्चों मंगू की माँ ने पहली बार अस्पताल का विरोध नहीं किया।
अगला आता है बच्चों, मंगू के अलावा उसकी तीन भाई बहन थे, तीन भाई बहन थे। मंगू है ना, गाँव वाले मंगू को अस्पताल भेजना चाहते थे, मंगू को घर से बैलगाड़ी में ले जाया गया, मंगू को अस्पताल छोड़ने माँ और भाई गए थे, मंगू की याद में माँ भी पागल हो गई, माँ अस्पताल से घर वापस घोड़ा गाड़ी में आई, माँ अस्पताल से घर दस पैंतालीस यानी पौने ग्यारह बजे आई, मंगू की माँ ने अपने बड़े बेटे को पत्र लिखा था। तो बच्चों ऐसे सारे पॉइंट्स यहाँ दिए गए हैं, सारे पॉइंट्स यहाँ पर दिए गए हैं और जो नए पॉइंट्स हैं मैं उसको ऐड कर दूँगा। तो बच्चों <laughs> क्या आप लोग खुश हो? फिर इसके सब्जेक्टिव क्वेश्चन है कि माँ मंगू के प्रति माँ और परिवार के अन्य सदस्यों के व्यवहार में जो फर्क है उसे अपने शब्दों में लिखें। तो लिखेंगे माँ बहुत प्यार करती थी पर उसके भाई बहन प्यार नहीं करते थे। सर <laughs> ठीक है बच्चों, तो ये आपका नोट्स है। तो कितने ऐसे बच्चे हैं जिन्हें ये नोट्स चाहिए? एक बार जल्दी से हाथ खड़ा कर दो कि गुरुजी हमें नोट्स चाहिए, आपके नोट्स हमें चाहिए, जल्दी बता दो, जल्दी बता दो। ठीक है, नोट्स चाहिए आपको, है ना? जल्दी बताओ, आपको नोट्स चाहिए बच्चों? नहीं, उतना ही था। जल्दी बताओ, जल्दी से, नोट्स चाहिए? <laughs> यस गुरुजी हमें तो नोट्स चाहिए। ठीक है, यस गुरुजी हमें चाहिए। तो प्यारे बच्चों मैं आपको ये नोट्स व्हाट्सएप पर दिला दूँगा और एप्लीकेशन पर, ठीक है बच्चों। इस इस नोट्स को प्रिंट कराना, क्या कराना बताओ? इस नोट्स को प्रिंट कराकर पढ़ना, प्रिंट कराकर, ठीक है, कराकर पढ़ना, ठीक है। चलो बच्चों सब लोग प्रिंट करवा लेना। अब जो लोग जानते हैं कि ये नोट्स आपको मिलेगा, हम देखो बच्चों आप सभी लोग एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना, अपने गुरुजी का एक एप्लीकेशन है, क्या नाम है कोई बता सकता है क्या? एप्लीकेशन का नाम हमने रखा है Disha Online Classes. तो आप सभी लोग डाउनलोड कर लेना और पप्पा को कहना, मम्मी को कहना कि मुझे सर का कोर्स खरीदना है और सर चार सौ निन्यानवे रुपये में पूरा कोर्स अभी दे रहे हैं, ऑफर चल रहा है, ठीक है बच्चों। Disha Online Classes हमारा ऐप है और इसमें आपको क्या-क्या फायदे हैं, सारे नोट्स हम देना स्टार्ट कर दिए हैं, सारे पैनल पीडीएफ मिलते हैं जो हम पढ़ाएँ बच्चों, पैनल पीडीएफ ये भी मिलेगा आपको, ये भी मिलेगा, ठीक है। और, और बच्चों आपको व्हाट्सएप में भी जोड़ा जाएगा, कहाँ पर? व्हाट्सएप पर। तो जो भी बच्चे व्हाट्सएप पर जुड़े हैं उसको सुबह-सुबह एक मोटिवेशन मिलता है, उसको बच्चों डेली पता चलता है कितने बजे क्लास होने वाला है। अब बच्चों सारी क्लासेस किसके अनुसार होगी? अब सारी क्लासेस आज के बाद रूटीन के अनुसार होगी। एक बार हंस दो सब लोग, रूटीन के अनुसार पूरी पढ़ाई होगी हमारी और हम 450 प्लस नंबर लेके आएँगे। कहीं अगर आपको कोर्स खरीदने में दिक्कत हो, आप किसी दूसरे से भी पेमेंट करवा के कोर्स खरीद सकते हैं। गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम से आप पेमेंट करके हमारा कोर्स ले सकते हैं और आप भी 450 नंबर ला सकते हैं बच्चों।
ठीक है। अगर आप वो एप्लीकेशन से कोर्स नहीं खरीद सकते तो मैं एक नंबर देता हूँ, इस नंबर पर कांटेक्ट करना अभी double seven double zero eight seven nine four five three पर, या बच्चों बासठ जीरो तेरह बीस पाँच सौ अंठानवे पर कॉल करके बोलना मुझे सर का नोट्स चाहिए, मुझे सर का कोर्स चाहिए। चले बच्चों खत्म करते हैं। लाइक कम है, सब लोग लाइक कर देना बच्चों, सब लोग लाइक कर देना। सर मंगू ठीक हुई क्या? नहीं बच्चों, मंगू के बारे में यहाँ नहीं बताया गया है कि मंगू ठीक हुई या नहीं, पर आप सभी लोग क्लास को <laughs> क्लास को लाइक करना। और कितने बजे मिलेंगे बच्चों? खाना खा के आना, सब लोग खाना खा के आना। मिलते हैं आठ पीएम में, आठ पीएम में मिलते हैं और ये क्लास चलेगी साढ़े नौ बजे तक। नहीं तो ना, चलो नहीं बोलते कितने बजे तक, आठ पीएम में आते, खाना खा के आना सब लोग, ठीक है। सब लोग खाना खा के आना और इतने देर में कोर्स खरीद लेना। जो लोग नहीं खरीदे हो कल तक बच्चों कोर्स सब लोग खरीद लेना। ये चैप्टर हो गया खत्म, इसका ऑब्जेक्टिव कराना पड़ेगा ना। नोट्स Telegram पे डालिए सर, नहीं डालते हैं बच्चों। सब लोग आना, बहुपद पढ़ने वाले हैं, मस्त चैप्टर है। अल्फा बीटा गामा के बारे में आज खूब सीखेंगे, सब लोग आना बच्चों, ठीक है। लव you बच्चों, हम्म, बाय सभी को, बाय। मिलते हैं आठ बजे, ठीक है। पीडीएफ सब, अब सारा पीडीएफ आपको मिलेगा, बस इस कोर्स में ज्वाइन हो जाना, मैं ज्यादा फीस नहीं रखता हूँ, सारा नोट्स आपको मिलेगा, घर बैठे आप बहुत अच्छे से पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलो।